फालतू कामों में पड़े हैं और अपना हाथ लोगों के लिए, अपने लिए नहीं, लोगों के लिए गंवा दिए हैं। आपको कभी इस बात का लगता नहीं है और इनको आप डांटती नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होता है?
नहीं, जब करते थे ते हम इसको नहीं कभी कुछ।
साथ देती थी इनका आप?
जी।
बाद बिहार जाने के बाद क्या होने वाला है?
हाथ ठीक होने पर हम आमरण अनशन पर पटना गांधी मैदान में बैठे। जनता से अपील करेंगे कि अपने बाल बच्चे के लिए, अपने आ, आगे आने वाले पीढ़ी के लिए एक बार सब सहयोग करें, पटना आए और भ्रष्टाचार को मुक्त करने में हमें सहयोग करें कि कौन कौन योजना में कैसे भ्रष्टाचार कितना प्रतिशत हुआ है, कौन कौन भ्रष्टाचार किया है, कौन कौन योजना पंचायत तक नहीं पहुंचा है, ऊपर से ऊपर गोल हो जाता है, वो सारे सार्वजनिक सरकार जांच करके सीबीआई के माध्यम से।
हम्म। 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 हम अयोध्या के उसी हॉस्पिटल में हैं, उसी चिकित्सालय में हैं, जिस चिकित्सालय का नाम है श्री राम चिकित्सालय। और हमारे साथ विमल मंडल जी और जो इन, इनकी धर्म पत्नी है वो भी हमारे साथ हैं। कुछ बातचीत होगा इनकी धर्म पत्नी जी से। अच्छा, आपको कब मालूम चला कि इन्होंने बिहार में हो रहे भ्रष्टाचार के खिलाफ अपना दाहिना हाथ काट दिया? आपको कब मालूम चला?
मालूम हुआ तीन अथी आठ तीन तारीख को आठ बजे।
तीन तारीख को आठ बजे, मतलब कि उसी टाइम।
हाँ, जहाँ पर जी।
आप उस टाइम कहाँ थी?
घर में थी, गाँव अररिया।
गांव पर, अररिया। अच्छा, आपको ये सुन के कैसा लगा, क्या सोच रही होंगी आप उस टाइम?
वहाँ पर तो सब तो निशा हो गया था कि अभी नहीं बचेगा।
हाँ हाँ, और बड़ा दुख लगा होगा आप लोगों को कि बिहार में हो रहे भ्रष्टाचार के खिलाफ इनको अपना हाथ गंवाना पड़ा।
जी।
आखिर आप सरकार से क्या चाहती हैं कि आपके पति का दाहिना हाथ गंवाना पड़ा, शायद उसका जिम्मेवार पूरा तो नहीं बोल सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं सरकार भी है और सरकार का ये भ्रष्ट सिस्टम भी है।
जी।
आ, तो आप सरकार से आपका क्या कहना रहेगा, क्या मांग रहेगा?
मांग रहे हैं हम सीबीआई से जांच करने के लिए बिहार में, जो सिबरबनी पंचायत में एक भी जांच हो जाएगा तो इसके लिए ठीक होगा।
हाँ। हाँ। अच्छा, ये बताइए, ये आपके पति हैं, आपको कभी ये नहीं लगता है कि क्या ये आ, लोगों के कामों में, फालतू कामों में पड़े हैं और अपना हाथ लोगों के लिए, अपने लिए नहीं, लोगों के लिए गंवा दिए हैं? आपको कभी इस बात का लगता नहीं है और इनको आप डांटती नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होता है?
नहीं, जब करते थे ते हम इसको नहीं कभी कुछ।
साथ देती थी इनका आप?
जी।
एकदम सच बोल रही हैं ना?
सच।
देखिए, ये भी अगर ऐसी धर्मपत्नी सबको मिले तो सबको आगे अपना काम करने में बहुत आसानी रहेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं ऐसे काम करने पे उनकी जो पत्नी है बोलने लगती हैं, लेकिन ये इनका साथ देती हैं कि ये अब आप जो है बिहार के लिए लड़ रहे हैं, बिहार के लोगों के लिए लड़ रहे हैं, उसमें साथ देती हैं। सही बोले ना?
जी।
अच्छा, आपका कितना बाल बच्चा है?
चार लड़की हैं, एक लड़का है।
चार लड़की और एक लड़का। कितने लोगों का उसमें शादी हो गया है?
एक ठो लड़की का।
आ, लड़की का शादी हो गया है।
जी।
अभी आप लोगों को यहाँ पे कितना दिन रुकना है?
रुकना है पंद्रह सौ बीस रोज।
पंद्रह से बीस रोज। तो आप तो पंद्रह से बीस रोज इनके साथ रहेंगी, इनका सेवा करेंगी।
जी। जी।
आ, और उन इसके बाद यहाँ पंद्रह से बीस रोज रुकने के बाद आ, इनको बिहार जाना है, पटना जाना है और वहाँ पे पंद्रह से बीस रोज के बाद पटना में क्या होगा, बिहार में क्या होगा, आगे हम विमल मंडल जी से ही पूछेंगे। वहाँ पटना जाने के बाद, बिहार जाने के बाद क्या होने वाला है?
हाथ ठीक होने पर हम अमरण अनशन पर पटना गांधी मैदान में बैठेंगे।
हम्म।
और
अमरन अनशन पे बैठेंगे तो बिहार के जनता से क्या अपील करना चाहेंगे?
आ, जनता से अपील करेंगे कि अपने बाल बच्चे के लिए, अपने आ, आगे आने वाले पीढ़ी के लिए एक बार सब सहयोग करें, पटना आए और भ्रष्टाचार को मुक्त करने में हमें सहयोग करें।
हम्म। हम्म।
हम आमरण अनशन पर बैठेंगे, लेकिन जो भी आएंगे वो अपना भोजन लेकर के आएंगे, वो सब भोजन करेंगे, अपना आ, सही आ, टाइम टाइम पर भोजन करेंगे, लेकिन हम पर्सनल आमरण अनशन पर बैठेंगे,
हम्म। आप तो जल पान या भोजन कुछ नहीं करेंगे जब तक कि कुछ खास हो ना जाए जो आप चाहते हैं।
कुछ नहीं करेंगे। हाँ, जो हम चाहते हैं कि कम से कम एक पंचायत का भ्रष्टाचार का जो जांच होगी उसको सार्वजनिक किया जाएगा कि कौन-कौन योजना में कैसे भ्रष्टाचार कितना प्रतिशत हुआ है, कौन-कौन भ्रष्टाचार किया है, कौन-कौन योजना पंचायत तक नहीं पहुंचा है, ऊपर से ऊपर गोल हो जाता है, वो सारे सार्वजनिक सरकार जांच करके सीबीआई के माध्यम से करेंगे तो उससे ये उजागर होगी कि हर पंचायत का पूरा बिहार का भ्रष्टाचार स्वतः समाप्त हो जाएगी।
हम्म। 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 और अगर एक पंचायत में, इनके पंचायत में सीबीआई जांच द्वारा सार्वजनिक किया जाता है कि जो कि बस नेता, मंत्री, विधायक या और भी अधिकारी हैं जो सरकारी, वो नहीं इस बात को जानेंगे, पूरी बिहार की जनता जानेगी, उस हिसाब से सार्वजनिक किया जाए तो अगर एक पंचायत में जांच बैठता है और जांच होता है तो सबका जो पोल होता है खुलता है और पूरा काला चिट्ठा जब खुलेगा तो शायद बिहार में हर एक पंचायत से भ्रष्टाचार दूर हो जाएगा और यही इनका सपना है। सही बोले ना?
जी जी जी।
और बाकी आप लोगों को हमारा ये प्रयास कैसा लगा विमल मंडल जी के साथ और इनकी जो पत्नी है इनके साथ, अभी हम जो कि अयोध्या में श्री राम चिकित्सालय में है, बताइएगा जरूर आप लोग। और सभी देशवासियों को हैप्पी दिवाली और विमल मंडल जी की तरफ से भी आप भी कुछ दिवाली के लिए बोल दीजिए।
मैं बिहारवासी को हैप्पी दिवाली के लिए बधाई देता हूं और सबको।
सबको आ, सबको बिहार वासियों को इनकी तरफ से भी हैप्पी दिवाली। आप लोग खुश रहे क्योंकि आपके खुशियों का ख्याल रखने के लिए ये है और उसी के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, अपने लिए नहीं। आप लोग ये बात याद रखिएगा और इनका साथ दीजिएगा बिहार आने के बाद। खास आप लोगों से दरख्वास्त है हमारा। बाकी यहाँ से जय हिंद।